आपको न्यूज एटीन नेटपर्ग को यह एक्स्क्लूसिव इंटर्व्यू देने का बहुत बहुत धन्यवाद आपने अपने पानिशिंग शेडियूल से हमारे लिए समय निकाला इस इंटर्व्यू को हम थोड़ा अलग तरीके से करेंगे कुछ बिग पिक्चर सब्सक्राइब आपको और आपके सभी दर्शकों को मेरा नमस्कार और मुझे अच्छा लगा कि आपने अपने साथ करनाटर का और महारास्टर को भी जोड़ दिया है तो एक वकार से आपने मेरी मदद की है वरना तीनों को अलग अलग इंटर्वू देता तो शायद मुझ इधर दर जा रहे हैं हम लोग साउथ में थे बिहार गए और भी महाराश्ट में भी थे तो हर जगे ये देखा गया है कि चाहे विपक्ष से बात करें चाहे आपके उमीदवारों से बात करें लोग कहते हैं कि जब मोदी जी यहां आएंगे तो सब कुछ बदल जाएगा अ अब ये तो सारा खेल मेडिया के लोकों का होता है किस समय किस प्रकार से अनालिसिस करना लेकि मैं इतना कहूंगा कि मैं कोई चुनाओ के समय काम करने वाली सरकार नहीं चड़ाता हूं अब मेरा दस साल का रेकॉर्ड देखेंगे तो एवरेज फ्राइडे, सट्रेडे, मैं हंदुस्तान के किसने किसी कौने में गया हूं जनता के बीच में रहा हूं और इसलिए मेरा जाना निरंतर चलता रहता है और चुनाओ में मैं मानता हूं कि यह लोगतँ अंत्र का उत्सेब ऐसा है कि सभी राजनीतिक दलों का करतव यह हैं शादा से ज्यादा लोगों के बीच जाएं, जाकरके एक प्रकार से प्रशिक्षन का काम होना चाहिए, समवाध होना चाहिए, विचार विवर्स होना चाहिए, तो मैं एक राजनितिक खेत्र के कारकर्ता के जाते हु, चुनाओ ह्या नहो, मैं इसे अपना कर्तल में मानता हूँ, और इसले में जाता हूँ, जहां तक ये दो फेस का सवाल है, मैंने ऐसा जर्शाबर्थन, बहुत कम चुनाव में देखा है, जो मैं इस बार देख रहा हूँ, एक प्रकारचे चुनाव, जनता जनार्दन लट रही है, सुषासन के लिए लड़ रही है, अपने सपनों को साकार करने के लिए लड़ रही है, ऐसा मुझे लगता है साइद, मैं तो साइद एक निमित हूँ, इस बार मेरा ज़रा ज़्यादा उत्सा है लोगों के बीद जाने कहा हूँ, पहले के तोलना में साइद, मैं ज़्यादा जाना भी चाहता हूं। इसलिए कि जो जनता जनारदन इतने उमंग और उच्छा के साथ इतनी बड़ी जिम्मेदबारी उठा ली हो, तो जनता जनारदन को जाकर के उनको प्रणाम करना, नमन करना, उनको आशिरवाद लेना, यह मुझे अपना करता भी लगता है। और मैं देखता था, जो फर्स्ट राउन हुआ, मैंने किसी दोस्तों को कहा था, कि पहले राउन में, यह हमारे खिलाब जो लोग मोर्चा लगारे, मैं बैट्रे की कोशिज कर रहे है, पहले राउन में वो पस्त हो गया है। और कल मेरे देगा, दूसरे राउट में ये दवस्त हो चुके जैंगे, याने पहले लोगों ने पौस्त कर दिया, अब दवस्त कर दिया. मोधी जी जब campaign की आपने शुरुआत की थी तो बड़े high note पे ये campaign की शुरुआत हुई थी आपने कहा आपने अपने सरकार के पूरे काम का परिचे दिया आपने development agenda को लेकर आगे बढ़े economy पर आपने जो है बहुत प्रकाश डाला और इसके उपर बहुत काम हुआ भी है अभी इधर अधर एक दो चरल के बाद आते आते आपने जो है राजस्थान में एक rally में एक Congress पर Congress के manifesto पर एक direct attack किया आपने ये तक कहा कि इनका एक scheme है जिससे कि ये well distribute करना चाहते ये पता लगाना चाहते हैं किसके पास कितनी जमापूंजी है किसके पास कितना पैसा है किसके पास कितना सोना है silver है चांदी है और उसको वो मुसल्मानों में और घुसपैठियों में बाट देना चाहते है क्या ये threat इतना real है क्या आपको ऐसा दिखता है मुझे रता है एक शायद आपकी टीम ने मेरा पुरा केम्पेन को ट्रैक नहीं किया है यह शायद विकास की बहुत सी बाते हैं से हैं जिसको शायद एरपी के हिसाब से बैठता नहीं होगा लेकिन आप में देखा होगा कि मेरा पूरा एरिक्षन केम्प है दो चीजों पर केंद्रित है एक हम ने समाज कल्यान को लिए लोग कल्यान के लिए क्या काम किये और सबसे बड़ा फर्ग है और सरकारों में में सरकार में वो यह है कि लास्ट माइल डिलिवरी यह हमारी विशेस्ता है नीतिया तो सरकारे बनाती है कोई सरकार बुरा करने ले बोल रहा हूं कि हमने गरीबों के लिए चार करोड घर बनाएं मैं इतना लोगों को कहता हूं कि आप इस तुनावा प्रेतार में जाएं तो मेरी मदद करें कि जुसके घर बनाना भी छूट गया हूं हर गाओ में इतको एक तो निकलेंगे उनकी सुची में भेजो ता कि जैसे ही मेरा तीसरा टम शुरू होंगा मैं इस खाम को आगे बढ़ाना चाहता हूं तीन करोड घर और मैं बनाना चाहता हूं अब आईश्वान भारत योजना दुनिया के सबसे बड़ी हैं हेल्थ इंशॉरंस और हेल्थ एश्वरंस की स्कीम है यह पच्छपन करोड लोगों को इलाज का भरोसा कि अब आपको मोधी हैं मोधी की सरकार हैं पाँच लाग टू कर तक का खर्च होगा सम्भाल लेंगे इस बार हमने मैंने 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 मै कैसे बहुत कर दो कि किसी भी बढ़े का कि सिभी समाज का किसी भी बैकडाउंड का विक्ती को नहों हो जिस भी परिवार में सब्तर से ऊपर के आई। के जो भी व्यक्ति होंगे पूरुस्तरि सब उन सब को हम यह पांच लाग लाग शुबय तक मोधी लाज की शुविला इत पर आमने मैनिफेस्टर में यह भी कहा है, कि जो आशा वरकर है, आंगनवाडी वरकर है, उनको हम इसका बेनेफिट देंगे, ट्रांसजेंडर जितने भी है, किसी भी आई की क्यों नो को, हम उनको बेनेफिट देंगे, तो यह बात हम लोगों को बताते हैं, अब आप दे कि गरीबों के नाम पर लूटा गया है, लेकिन हमारे देश की बैंक के खस्ता हाल हो गई, आधे से अधिक आबादी ऐसी थी, कि गरीबों के नाम बैंक तो लिया है, लेकि बैंक खाता नहीं किया, यह मोदी ने आकर के 52 करोड बैंक के खाते खोडे, और उसका सबसे बड़ इस ट्रीनिटी को लेकर के डारेक्ट बैंक ट्रांसफर, 36 लाग करोड रुपी ऐ, आकड़ा बहुत बड़ा होता है, जुष थी, 36 लाग करोड रुपीए डारेक्ट बैंक ट्रांसफर लोगों के खाते में गए, अगर मैंने बैंक खाते ना खुले होते तो, इन्हका कि दुनिया में एक साल में जितने अकांट फिलते होंगे उसे जादा का हमारे देश पे हुआ है जल जीवन मिशन हमारे देश में जी तीन चार परसंद घरों में भी घर में नल से जलाता था वो भी जाता था अर्बन लोकालिटी में आज 14 करोड ग्रामेर परिवारों को नल स सारे का हमें 25 करोड लोग गरीबी से बार ऐसे ही नहीं आए जी हमने उनको इतना स्वसक्त बनाए और मेरी स्टेजी यह है कि हम गरीब को इतनी ताकत दें इतनी ताकत दें कि गरीब खुद गरीबी को परास्त करें और जब गरीब अपने महनत से गरीबी को परास्त करता है उसके बाद उसको गरीबी में वापिस नहीं जाना यह संकर्प बन जाता है और वो देश की शक्ती बन जाता है आज हमें फायता है 25 कोरोड लोग गरीबी से बाहर आए बहुत बड़ा इची मैंट है जी दुनिया इसकी तारीक पर रही है जी और यह एक मोडेल बनेगा यह ज देखे 2014 के पहले क्या हो था? 2014 के पहले आपके सारे मीडिया वाले निकाल दीजिए फ्रेजाइल फाई फ्रेजाइल फाई यही एड्लाइन होता था आज हम वाइबरेंट एकॉनमी बन गए है आएमेफ ने दुनिया के 150 देशों का समू जिसमें चाइना भी है हिंदुस्ता जिसको हम कहें कि डेवलोपिंग कंट्रीज है या जो इमर्जन इमर्जिंग एकॉनमी वाले देश है ऐसा का एक सभूं का उनको क्लाशिफाइ करके उन्हों उसका एनालिसिस किया बड़ा इंट्रेस्टिंग अने एक पाकार से यह इंडिया का प्यर गुरूव हम कह सकते है अब देखे क्या अनरिस हैं 1998 इंडिया पर कैपिटा जीडिप इस पियर गुरूप से 30 प्रतीशत के आसपास थी जहने पूरा ही देशों देशों के देशे से उससमें अटल जी की सरकार थे अने 98 में अटल जी की सरकार है 98 से 2004 अतल जी के अपने कारखल में यह 30 प्रसंट को 35 प्रसंट ले गए अच्छा अच्छा प्रोग्रेस हुआ लेकिन दुरभागे देखे जी 2004 में यह सब खिचडी कंपनी आ गए और खिचडी कंपनी ने अटल जी की महानत जोधिस पर पानी फेर दिया 35 प्रसंट को 30 पर यानि इन सारी कंट्रीज ने बारत से जादा अच्छा परफॉर्म किया और हमने बुरा किया यूपीय की सरकार में भारत डेवलपनी वर्ल की अपेशा और गरीब हो गया हमसे गरीब तो वो भी हमसे आगे निकल लेकिन 2014 में हमाई सरकार बनने के बाद 2019 तक में आपको खु हम तीस परसे 37 पर पहुंचा दिया और 24 तक मैं जब पहुंचा हूं यह मामला 42 परसंट पहुंच गया है यानि 30 छोड़ा था हम 42 ले और यह हाइस टाइज है यानि हमारी इंकम दुनिया के और देशों की अपेक्षा बहुत तेजी से बड़ी है अगर आप 10 साल के कालखन में इंफ्लेशन को भी ले जो महंगाई खितनी चर्चा करते हैं तो यह 10 साल सबसे कम सबसे कम इंफ्लेशन वाला कालखन रहा है यह मैं इतना सारा जो कहता हूँ और हकिरकत के अधार पर कहता हूँ कठोर परीशन करने के बाद एक्षिव किया है पूरी सरकार को मोबिलेज किया है और लक्ष को पार करने के लिए जी जान से जुड़ गए है उसके बावजुद भी मोधी का कहता है वोधी तो ट्रेलर है मुझे तो और आगे जाना है और नहीं नहीं आकांग शाहिए और मैं बहुत तेजी से बढ़ना चाहता हूँ देश को लेकर के और कॉंग्रेस ना जहां तक मैनिफेस्टो है कोई मुझे बताए क्या चुनाव के अंदर पोलिटिकल पार्टियों के मैनिफेस्टों ये कोई कि इस वपिश के लिए होते हैं क्या सच मुझ में ते मिडिया का काम है कि हरे कुल्टिकल पार्टियों के मैनिफेस्टों की बारी की से जांच परताल कहें मैं इंतजार कर रहा था कि मिडिया करें पहले दिन मैंने एक कॉमेंट तो कर दिया था जब को आज करनी रहा कि कि बिडिया चौक जाएगा जो एनालिसिस करने वाले चौक जाएंगे तकि पतानी अब उनकी व्यस्त्रता कोछ और है मैनिफेस्टों मैं उनकी तरफ से जो परोशा गया उतनों गुड़ी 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 उशालते रहे तिर मुझे लगता भी तो एको सि जाना पड़ेगा मैंने काफी दस दिन हित्यार किया कि देश इस मैनिफेस्टों मी जो बुराइया है उसको कोई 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 कोगी निस्पक तरिगे सा आता है तो अच्छा है आखिरकर मुझे मजबुरन ये सच्चाहिया लेकर के आज पड़ी आप तेखिये साब उनके एक म अच्छ बन परसंट टेक्स आपकी प्रोपर्टी अब मैं विकास और विरासत की बाद करा हूं ये विरासत को लूट रहे की बात करते हैं तो मैं अरवेल्ट रिडिविस्टिविशन की बात करते हैं और उनके आज तक का इतिहां से वो करेंगे क्या तो फिर मेरी जिम्मेर मेरी रिस्पोंसिबिलिटी है कि मैं देश वास्यो को बताऊं कि भी ये इस दिशा में ले जा रहे हैं अब आप तै कि जाना ने जना जनता जनान का हरता है लेकिन मेरा दाइत्व बनता है कि तर्थ ये अधर पर उनकी हकिकों तो अधर पर मुझे बताना चाहिए वो मैं ब कि जो हम लोगों की जमा पूंजी है जब हम अपने लोग पुरा बचाते है अपने फैमली के लिए जब हम उसको अपने आने वाली जनरेशन को देंगे तो उस पर भी टैक्स लगेगा और ये टैक्स बहुत बड़ा टैक्स हो सकता है तो क्या आप कहेंगे कि बीजेपी मैं भी जनर्डाल देके गूंगा ये सवान आपके मुन में कैसे आ जाता है भारती जनरता पर्टी की विशारतारा साफ है जी हम अपनी विशारतारा के आधार पर कारकमों को लेकर के मैनिफेस्टों को लेकर के देश के सामने जाते हैं कुरुपा करके ऐसे महासारों के वि परकार अगर उनकी आएगी तो वो एक national x-ray कराएंगे, इसी से जुड़ा सवाल है, इसलिए मैं पूछना चाहरा हूँ, एक national x-ray कराएंगे, बात सिर्फ caste census की नहीं है, जो कि वो करते आए हैं, उस पर भी आपका मत जानना चाहूंगा, बात वो कहते हैं इससे आगे है, बात कास्ट की नहीं बात justice की है, और वो कहते हैं कि हम जो है, एक socio-economic survey लाएंगे, एक institutional survey लाएंगे, और उसमें देखेंगे कि किस के पास, किस जाती और किस वर्क के पास क्या है, कितना धन है, कितनी institutions में भागेदारी है, और उसके basis पर हम इस पूरे system को redistribute करेंगे, इसको अपने आप मो राजनिती के एक्षपर्ट मानते हैं, जो लोग बेश के उतार चड़ाव को बड़ी बारी किसे अध्यन करते हैं, सबसे पहले उनका दाइत्व हैं, कि वो ऐसे लोगों को पूछे, कि जिस परिसितियों का वर्ना आप कर रहे हो, अगर यह सही है, तो सप्ता साथ, साथ, पैसर साल तो आपने राज किया भई, यह मुसिबत के जन्म दाता है आपको, और आपने अब तक कि यह बरबादी लाए ही यहां, पहले उनका जब आप मांगो भई, नमब बान, नमब तू, एक्षर का मुझाएजी, मुतलब हर परिवार में जाना, गर गर चा किया जाएगा, उनके घहने ले लिए आएंगे, जमीनों का हिसाब किताब के आजाएगा, और फिर उसको रिडिस्ट्रिबूट करेंगे, यह दुनिया में एक माववधी विचार ने सब किया हुआ है, दुनिया बरबाद हो चुकी है, यह पूरी तरह अर्बन नक्सल को सो किया है, मैनी फैस्टों आने के दस दिन के बाद भी यह जमात आए दिन लिख्था पटी करती है न, उचूप रही है, उनके प्रोटेक्शन में चूप रही है, तम बिलके मेरी जिम्मेवारी बन जाती है, कि देश को जगाना, कि पर देखिए आपको लूट ने कि यह थरक होगा, तो हिसाब कुदा बोसाब है, वो क्या करना चाहते है, आपने ये सवाल भी उठाया है, 2006 का एक वीडियो जो वाइरल हो रहा है, जिसमें मनमोहन सिंगी ने कहा है, कि गरीब मुसल्मानों का पहला अधिकार रिसोर्स पर है, यह उन्होंने साफ का है, आपने उसको मै समाज बर ऐसा करने की कोशिश की भी है, अरे भाई, यह तो बड़ा इंटरस्टिंग सवाल आपने पूचा है, ज़रा मरा जवाब लंबा हो जाएगा, लेगिन देश के लिए मुझे बताना पड़ेगा, बताइगा, आप कॉंग्रेट का इतियार देते हैं, नब्बे के द कॉंग्रेस ने पूरी तरह इस बात को खरिच कर दिया, उसका विरोध किया, उसको दबाने की कोशिश किया, यहने नब्बे के पहले का उनका दसाग है, फिर उनको जितनी भी कमिशन बने, जितनी कमिटिया बनाई, उसके भी रिपोर्ट्स, OBC के विचार के पक्ष में आन पाते रहे, नब्बे के दसक में, उनको लगा गभी अभी इसको जरा, उनकी वोट बेंक की राजलिटी के अनुसार उसको टन दिया जाए, उनको पहला पाप के क्या, नाइन्टीज के दसक में, करना टका में उनको धर्म के आधार पर, आपको यहाद होगा, करना टका में उनको ने धर्म के आधार पर मुसल्मानों को OBC गोशित कर दिया, यानि देश के OBC को नकारना, उस विचार को दबाना, उस विचार को रिजेक्ट करना, लेकिन राजलिटी खाकर मुसल्मानों को OBC गोशित कर देना, केंद्र से कॉंग्रिस गई, 2004 तक यह प्लान ठप रहा उनका इरादा पक्का नहीं हुआ, 2004 में उफिराए, तो आते ही आंद्र में मुसल्म को OBC कोटा देना ताय कर दिया, मामला कोट में जाके उलज गया, अब OBC के 27 परसंट जो आरक्षान में मिला हुआ है, भारत के संसद ने दिया है, समीधान के मुनभूत भावना के प्रका में दिया है, 27 परसंट सैद लगाने की उन्होंने तहरी करती है, डाका डालने की कोशिश की है, 2006 में नेशनल डेवलप्मेंट काउंसल की मीटिंग भी जी, NDC की, मन मोन जी ने बयान पर भाट बड़ा हंगाम हो गया है, दो साल कॉंग्रेट पूरी चूप रही है, 2009 के में केमिनेट नोट है इसका, 2011 के केमिनेट नोट में वो भी सी के 27 परसंट हिस्सा डाका डाल करके उसमें से मुसल्मानों को दे देना, उन्होंने तै किया जी, 2012 यूपी चुनाव में भी उन्होंने इसकी एक असफल कोशिश की फाइदा नहीं हुआ, 2012 आंद्र हाइड कोट ने इसको रिजक कर दिया, रद कर दिया, कानूनी जज्जमेंट आ गया, SC में गया, Supreme Guard में गया, वहा भी उनको कोई रिलिफ नहीं मिला, 2014 के गोशना पत्र में भी, दर्व के आधारपन, आरक्षण की बात कही है, जबकि हिंदुस्तान का संविधान जब बना, तब तो आपरुस बेठे थे, उन सब ने लंबे चिंतन के बाद पाई किया था, कि भारत जैसे देश में धर्म के आधार पर आरक्षण नहीं दिया जा सकता, दोजर चोबीस के चुनाव में आप देख रहे हैं, उनका मेनिफेस्ट और मैने था, इस पर पूरी तरह मुस्लिम लिग की छाप है, उन्हें मुस्लिम लिगी नीतिय उन्होंने अपना रिशुर किया, अब ये जो उन्होंने सित्या बनाई है, मुझे बताईए कि देश के लोगों को ये जिस प्रकार से सम्मिधान की दज्जियां उड़ा रहे हैं, जिस प्रकार से लोग बापा साब आम्बेट करको, अप्मानित करते हैं, SC, ST के आरक्षन पर भी खत्रा तलवार लटका देते हैं, OBC का तो जीना मुश्किल कर देंगे, क्या मुझे देश की जनता को प्रसिक्षित करना चीए कि नहीं करना चीए, मैं सभी जो भी विद्वान लोग हैं, जो कलम के धनी हैं, जो निस्प बनता हैं, कि ऐसे थमाइद देश को वो एजुकेट करें, सही चीज़े बताएं. कॉंघरेश का कहना है कि उन्होंने ऐसा सप्यसिफिकली नहीं बोला है, जो कि उन्होंने मैनिफेस्το में बोला है, उनुसो इनकरेज और एसिस्ट करेंगे स्टूदेंस को बिलोंगिंग्ग तो दॉमाइनौरिटीज, उन्होंने ये का है कि we'll ensure minorities receive their fair share of opportunities, ये बोला है, तो आप कैसे पढ़ते हैं, मितले उनके मानिफेस्टों को? मुझे पकड़ने ही जरूती है, मैंने 1990 से आपको हिसाब दिया है जी 1990 का हिसाब देखोगे, उसके बाद आप क्या कहोगे मुझे? आप उसमें अनालिसिस करने की जरूती है पढ़ती है आपको 1990 से लेकर के डॉक्टर मनमोन सिंग जी के 2009 के बयान तक और सारी चीजों को एक टेबल पर लेकर के देखोगे तो आप बिलकुल इसमें से क्या निकालोगे भाई? मैंने ही निकाल रहा हुआ हरे को यही निकालना पड़ेगा भी हम मतलब की यह कहें करके यहां जाएंगे वो और यह जो भागिदारी की बात करते हैं इंस्टिटूशन में कि जाजेज OBC नहीं है मीडिया में OBC का रेप्रेजेंटेशन का में इसको आप कैसे दिखते हैं? अब मुझे बताइए जो 2014 में हम आए हमने ऐसी कोई निती बनाई है क्या? जो जिसके कारण किसी को रुकावट हो जाए तो ये उनके पाप है, उनके पापों को देश भुगत रहा है अगर उन्होंने सच्के अर्थ में सेकुलरिजम किया होता, सच्चे अर्थ में सावाजिक नाई किया होता, वोट बेंकी राजनिती न की होती तो ये उनको आज इस प्रकार से जूठे कागजों को ले करके घुमना नहीं पड़ता मुझे विश्वास है कि दस साल से मैं जो कर रहा हूँ सिती एसी आएगी कि जितनी बाते हैं उनका जवाब हमी देंगे कर कर के देंगे हर एक को योग देंगे आज हमारे पहले देश की राश्पती आदी वासे कैसे बढ़ी थे हमारी सोच के कागजों हमें तीन बार राश्पती बनाने का मोकाव आया हूँ एक बार अटल जी के समय दो बार मेरे समय पहली बार हमने किसको बनाया माइनोरिटी को बनाया, अब्दूलकलाम जी को बनाया, मुझे मुका मिला पहला तो किसको बनाया, दलीद को बनाया, दूसरा मुका मिला तो किसको बनाया, आदिवासी महला को बनाया, तो यह हमारे आचरम से पता चलता है, कि हमारी सोच क्या है. मोधी जी आपने एक बात और कही है और इसको में एक लंबे सवाल से भी जोड़ना चाहता हूँ, आपने कहा है कि अगर इनका गटबंधन जो है सरकार बनाएगा तो ये PM बाय रोटेशन होगा, ये डिसाइड नहीं कर पा रहे है कि किसको PM बनाएगे तो एक-एक साल के लिए सब लोग PM बनेंगे, सवाल मेरा थोड़ा बड़ा है, सवाल ये है कि क्या आपको लगता है कि जिस स्टेज में इंडिया का जो development स्टेज है, उसमें कोईलेशन गवर्मेंट काम करेगी या एक स्टेबल गवर्मेंट ज्यादा एफेक्टिव होगा, दो अलग-अलग सवाल ह देखें, आप ओंग्रेश का करेक्टर देखें, उनके यहां राजस्थान में पार्टी के अंदर आंतरिक संगर था, तो उन्हों फर्मुला बनाई, डाई-डाई-जाल मुख्य मंतरी की, डाई-जाल एक मुख्य मंतरी रहेंगे, डाई-जाल दूसरे मुख्य मुख्य, इ प्रटी के साथ दोका किया, खुद की पार्टी के अंदर उनके इँ दोका करने के उनकी प्रहूरती, इसका मतलब ऐसी फार्मुलाक्रेस के दिमाग में होना यह पुर्वन है और मैंने अभी कहीं मीडिया में पढ़ पड़, उनके कोई छोटी से मिटिंग भी ते ही, तो इ कि मेडिया में पड़ा में ने और उसमें ये कहा गए अब आज के स्टिजम मोदी बार बार पूछ रहे हैं इतना बड़ा देश किसको सुपरत करे अपको नाम तो होना चीह ना इतना बड़ा अब किसी अब नाम दीजिए कोई तो नाम देना पड़ेगा ना और क्रिकेट की कि टीम होती है वो भी कैप्टन बताती है आप बतानी रहो कितना बड़ा देश देख इसको अंब जांकर भिरों को ऐसे फ़र्मिला बनाई है कि भाई बन यर वन प्यम फ़र्मिला अब एक प्यम एक साल रहे गा तो आएगा पूरी नई सरकार बनाएगा तो पर सपसमारों अब कोई देस ऐसब चल सकता है इतना बड़ा देशों तो देश ने तिस सानल तक अस्थिर्था देखी है, मिली जुली सरकारों का दोर देखा है, आज दुनिया में भारत के प्रतिक विस्वाफ बड़ा है उसका कारण, भारत के 140 करोड लोगों ने एक स्थी मजबूत स्पस्ट बहुमत वाली सरकार बड़ाई, तो कोई भी भरोसा करेगा, यहां, इस सरकार के पास मेंडे है, मिली जुली सरकार पर कोई भरोसा है नहीं करता है, और इतना बड़ा देख, ऐसे थोड़ा चल सकता है, लेकिन आज देख की राजनिती ऐसी है, कि कोई एक पार्टी कितने ही बहुमत से क्यों ने जीते, उसने रीजनल एस्पिरेशन्स को ओनर करना ही होगा, और हमें पूर्ण बहुमत मिला, फिर भी हम सरकार NDA की बनाते हैं, NDA के साथियों को लेकर की बनाते हैं, क्योंकि एक पार्टी को पूर्ण बहुमत मिलने के बाद भी देश के राजनिती उजवल भविश के लिए, देश के लोगों के एस्पिरेशन्स के लिए, रीजनल तक देना चाहिए, उतना ही हिस्सा देना चाहिए, और ये करेक्टर NDA ने डेवलप किया है, भारती जनता पार्टे ने करके दिखाया है. आपने रीजनल एस्पिरेशन्स की बात की तो उसकी बात हम लोग करेंगे, एक सवाल और जिससे पहले क्यों सपर आते हैं, अब आपोजेशन की सारी पार्टी, जराहूल गांधी, कॉंग्रे, सब ये कहते हैं कि मोधी जी ये जो है मैच फिक्सिंग कर रहा है इस चुनाव पर, उन्होंने कहा है कि ED, CBI और EVM के बिना आप चुनाव नहीं जीत सकते हैं, क्या कहेंगे आप। ED, CBI का काम तो इतने सालों तो कॉंग्रेस ने किया है, वो जीत जाते हैं और इतना बड़ा देश एक मुंसिपाल्ड का चुनाव फिक्स ने कर सकते हो भई, जरा करके जखो, ये संभव होता है क्या फिक्सिंग, क्या दुनिया को मोरक बना, लेकिन दूख इस बात का है, कि अच्छिए बाते करने वालों को आप मिडिया के लोग उनको पूछ दे के वज़ा हमको पूछते हो, लेकिन इसमे एक बात जोपना सा है, जी, मैं मानता हूँ पिछल जे कई दिनों से, इंडी एलाइंस के लोग इतने निराश हो चुके हैं कि अभी उनको बहाने डूनना बहुत जरूरी बढ़ लाया है क्योंकि पराजय के बाद भी लोगों के सामने जाने के लिए कि उनको तरी इसलिए मैं समझता हूँ शायद वो अभी से ये सारे तर्क डून रहे हैं कि पराजय के तर्क क्या होंगे शायद उसी की उनकी इंटरनल एक्सरसाइज है जाएए मोदी जी दो स्टेट्स अहम है इस चुनाव में एक है करनाटका और एक है महराश्टा करनाटका जहां पर अभी आपकी हार हुई थी विधान सभा के चुनाव में और महराश्टा इसलिए क्योंकि वहाँ पर एक अजीब सी खिछड़ी बनी हुई है तीन पाटियां दो पा नेहा हिरेमत मर्डर केस बाला चर्चेक आए रहे नेहा खिल्ड इंसाड दर कैंपस पायाज इवन जीपी नदाजी रच्टू हर हाउस आप क्या सूच रहे है यह अभी फोकस शिप्ट हो रहा है क्या करनाटक का चुनाव का फोकस ऐसे इसे इस्चू को शिप्ट हो रहा है देखिए नद्दा जी का कारकम वहां चल रहा था और इतनी बड़ी घटना घटी थी और ऐसी चीजों में हमें वो किस दल के थे वो कॉंग्रेस के थे उसकी बेटी की हत्या हो गई तो हमारा क्या यह हमारे समस्कार नहीं है नहीं हमारी सोच है और एक मानविय संवेदना का भिषय है और मैं मानता हूँ कि अच्छा हूँ और रग्देख जी ने इतनी चुनाव कि आपाधापी मैं भी उनके स्वांतुनाना देने का प्रयास किया है यह पूरी तरह मानविय वहवार है मैं भी अब मुझे मैं पताता हूँ कि साइद कुन सा चुनाव है मुझे आप लिए है लेकिन राहूल जी कहां कहीं पर हुआई जहाज मैं कुछ गड़ब हुआ है तो मुझे पता चाला तो मैंने तुनसरों को फोन किया यह ने कभी आपको कुछ धिकत भी यह क्या हुआ है यह हमारा करता भी मानता है मैं गुजरात का मुखिमत देता और दमन में मैं मैम सोन्या जी फिर हमारे एहमद पटेल से वो सारे लोग उनका हेलिकॉप्टर एक नम से क्रैश कर गया मुझे पता चाला मैंने तुनन्त फोन किया मैं यहां से आपको एर अबुलन्स भेजता हूं तो एहमद भी ने मुझे कहा है नहीं बेलकुल हम लोग सरामत है यह बाठीक है है हेलिकॉप्टर क गौशन outrum और वहां उनको तब यत एक नम खराब हो गई तो मैंने तुनन्त यहां से सब को भेजा मैंने का बहुत देखो क्या मामना है यह का हवाईजाद दो उनको तो यह एक तो मेरे समस्कार भी है और मैं मानता हूँ कि यह राजनेती से परे होते हैं चीजे तो मेरे लिए किसी कभी, किसी भी परिबार ने आपती आ जाए यह हमारा राजनेती से उपर उठकर के ही वेवार होना है चाहिजी Sir, regarding the guarantee schemes, in Karnataka, Congress promised five guarantees and they after coming to power they delivered that one, they as per their promise they are delivering that one. Now, whereas in BJP, BJP is more in the last election you lost there, only 66 seats you able to win there, BJP able to win there. Now, again, Yadropa Ji ka leadership और उसका बेटा का leadership में ज्यादा फोकस हो रहा है, इसका वज़े से तोड़ा सा BJP का अंदर भी कुछ लोग नाराज भी है हुदर. Actually, आपका मन में, करनाटaka में आपी BJP कितना seat जी सकते हैं, क्या है आपका? Number One, करनाटaka की जनता पश्याताप कर रही हैं, कि हमने इतनी बड़ी गलती कर दी, इनको बिढ़ा दिया, तो जन समर्था नमारा कम नहीं हुआ है, जन समर्था नमारा बढ़ा है, लेकिन इन्होंने इतनी कम समय में हैं, CM कौन अभी भी वह बात सैटल नहीं हुए है, शपत हुआ है CM का, लेकिन सैटल नहीं हुआ है, अपने आपको CM मानने वाले लोग बहुत है उसमें, आप कानून में होस्ता देखिया, चर्मरा गई है, बंबलास हो रहे हैं, हत्याएं हो रही हैं, आर्थिक स्थिति पूरी कंगालियत के स्थिति में हैं, बादे तो बड़े बड़े कर दिया हुना है, और फिर टैंग लगाएं, ऐसा होगा तो यह मिलेगा, वैसा होगा तो नहीं मिलागा, बटलब आप जनता के साथ दोका भी कर रहे हो, जब हमने कहा कि भी हम इन लोगों को आईश्मान कार फिर इप जन बड़ लगा अगर उसमें बेहिमानी नहीं खड़ी चाहिए, अभी जब हमने का भी हम सत्तर साल से उपर के, किसी भी वर्क के व्यक्ति होगे, इनको आईश्मान काड देंगे, बटब देंगे, आपने यह हुम्यत हो इसी है, उन्होंने किसानों की जो योजन देश की इजद बढ़ाने में बैंगलोरू का बहुत बड़ा रोल है, दुनिया में जब जाते हैं तो बैंगलोरू कहते ही, ऐसा लगता है वो जैसा परिचित है, टैंक हब के रूप में जाना जाता था, आपने देखते ही देखते हैं इसको टैंकर हब बना दिया, और टै आपने संख्या भी कर दी, एमाउंट भी कम कर दी, यहने एक के बाद एक आपने ऐसे नेगेटिव काम किये हैं, जिन मुद्धों को लेकर के वोट मांगा, उन मुद्धों को आप बोट देनी पर रहे हैं, अचा डप टु सीम, वो अपने भाई के लिए वोट मांग रहे है और वो खुद सीम बन सके, इसलिए सब खेल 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 रहे हैं, वो सीम से हटे, इसके लिए भी खेल खेले जा रहे हैं, जहां तक भारतिय जनता पार्टी का सवाल है, हम टीम स्पिरिट से काम करने वाले जोग हैं, भले मेरी टीम ने मोधी को आगे किया, लेकि मेरी पूरी तेम काम कर दिये जी, उसी प्रकार से ये दूरप्पा जी हमारे वरिष्टर नेता है, लोगे काम पूरी टीम कर रही है, और टीम महनत करती है, लोगो विश्वास भी है, और हम आगे बढ़ रहे हैं. Regarding this drought, बारे में, अलड़ी, Congress is claiming that we went to Supreme Court, now central government is forced to give a rightful compensation. What's your opinion? अब जहां तक State Disaster Relief Fund का सवाल है, हमारी सरकार ने पहले ही जो कैंदर का हिस्सा होता है, वो उनके यहां बैंक के खाते में जमा करके दे दिया हुआ है, जी हमारी इंटर मिनिस्रेल टीम, उसने भी प्रभाविक शेत्रों में जो नियम है, वद्द ही हो जो हमने नहीं बनाई, कई दसकों से हैं, उसके अनुसार वो टीम महां गई है, जा करके उसने सर्वे किया है, और हर बाराचा होता है, जीसे मेरे हां गुजरात में भुकम पुबा, तो मैंने एक मेमरेंडम भेजा, बाराच सरकार ने एक टीम भेजी, उन्होंने सर्वे किया, उन्होंने हेजाब पर्मिशन देंगे, हम दियाना काते हैं, NDRF के तहट अब राश्य रिलीज भी कर चुके हैं, उस नियम के अंतर का। मोदी जी थोड़ा सा हमारे सांग, हमारे अंकर जुड़े हुएं विलास बड़े या आप से कुछ महराश्य के बारे में बात चीत करना चाहिए। आपके साथ है, जो दोगूठ है आपके साथ है। क्या उद्धव ठाकरे जी और शरत बार जी के साथ या उनके पक्ष में, आप कोई एक सींपतिकी लहर देख रहे है। दिखें, पहली बात तो मैं महराश्य के सभी लोगों को मेरा नोशा और बर लिए अच्छी बात है कि मैं अलग से महराश्य के विशेगोले के आप से बात बात हुए। अब देखें, ये बात सही है कि वहाँ लंबे अर्से से मिली-जुली सरकार चलती है। कोई एक मुख्यमंत्री रहा नहीं है। एक बीवेक्ति पांट साल मुख्यमंत्री रहे है। कि महराश्य के लोगों से भोट मागा। लेकिन मुख्यमंत्री बनने के फुद के व्यक्तिकत महत्वकांख्या के कारण और उसमें अहंकार भर गया। इसके कारण आपने बारसाब ठाक्रे के जमाने से बनी बनाई इस जोडी को दोका दे दिया। जो मुसिबत है उनके पारिवारिक जगडा है। बतिजा समाले कि बेटी समाले है। कि और कोई सक्षम देता उपर आए कि खुद का बेटा भले अभी जैसे यहां एक परिवार में कॉंग्रेस के चल रहा है उस पर तो वो जगडा उनका है जी। और मैं मानता हूं हमारा देश इस प्रकार के पारिवारी जगडों के परती नफरत करता है। तो यह बिलकुल ही आप सिंपधी सब्द लेकर के सिंपधी दिलवानी के अगर कोई कोशिश करता है तो मैं समाता हूं वो भी फेल जाने वाली है। लोग नफरत करते हैं। लोग ऐसे चीजों को स्विकार नहीं कर सकते हैं। कि यह तुम्हारे घर के जगड़े तुम घर में निपनो नहीं। महाराश्टा को क्यों परबात कर रहा हूं। तो गुस्सा है। दूसरी बात है। जहां तक आज सिंदीजी के नेतृत में जो सरकार चल रही है। पर भारती जनतापार्टी का ज़्हाधा सिटे होने के बद में त्याग किया। त्याग महाराष्ठ की भलाए के लिए किया। कुछ लोगों को लगता था हम सी म बनना चा HOL नहीं। वर हम सीचन बन सब्सक्也ूँन। कि हम महाराष्ट्र के लिए जीते हैं हमारे लिए नहीं जीते हैं और इस चुनाव में ये सिंपती हमारे पक्ष में है कि इतना बड़ा दल एक मुख्यमंत्री सफल रहा हुआ मुख्यमंत्री वह आज डेप्टी सीम बन करके भी एक प्रकार से खुद के सम्मान को छोड़ करक कि आज भारतिय जनता प्वारटी सिर्फ और सिर्फ महाराष्ट्र के उजवल भविश के लिए और मैं मानता हूं हमारे देश में बंगाल बरबात हो गया कोलकत्त एक डिने उक टरयी महाराष्ट्र को इस आहलत में जाने नहीं देना चाहिए मुंबई देश के आर्थिक राद्धानी है हमें देश हित में भी महाराष्ट में मजबूती के साथ आगे बढ़ना चाहिए और ये बाप हम महाराष्ट के जनता को समझा रहे हैं उनको कन्वे कर रहे हैं और महाराष्ट के जनता बहुत पोजिटिव रिस्पॉंड रहे हैं महाराष्ट में बीजेपी, शिवसेना और न्सिप की महायूती बनी है लेकिन इस चुनाओं में आखरी समय तक सीटों की खिचातान बहुत चल रहे है अभी तक टिकट का वितरन भी बहु जगा पे नहीं हुआ है ये महायूती पर एक बड़ा सवाल नहीं है खड़ा करता मुझे रखता है ये जो पहले दो वाक्य बोले न उसके सिवाए बाकी सब जो बतार रहे हो उन लोगों का प्रॉब्लेम है वहाँ सीटे तैनी हो पा रही है वहाँ दिरनए नी हो पा रहा है वहाँ परॉल्ल चुनाव लड़े जा रहे है इस बाजू तो हासा ही ओली भी जो बुड चल पड़े है लोग पी जुल करके सीटे तै乾 करकरके चल पड़े है और वैलिन एडवांस कर दिया है, सिवसेना, बीजेपी और नसीपी, इतीनों ने इसको कर लिया है, सामने जो नकली पार्टियों का मेलाब मेलाब है, वहाँ नहीं हो पा रहा है, उल्टा है है। हम बहुत ताकत के साथ आगे बढ़ रहे हैं, बोड भी बढ़ेगा, सीट भी बढ़ेगी। कि मोदीजी देशा से नवे पुतीना है, आप नए पुतीन बन रहे हैं, आप इस कमेंट को कैसे देखते हैं? मैं उनका आधर करता हूँ, आज भी करता हूँ, और मैं मानता हूँ सार्वजनिक जीवन में, लंबे अर्शा तक जिन जिन लोगों ने काम किया है, वह हमारे साथ रहे, न रहे, हमारे विरूद बने, वह अलग बात है। इसका मतलब यह हुआ, कि जिसके अंदर वह पुतीन को देखते हैं, उसकी सरकाँ से एवोड लेकर के वह गर्व कर रहे हैं। यह तो बहुत बड़ा कॉंट्राडिक्शन है हुए। लेकिन वह घर्वकर हैं, जहां तक मेरी पार्टी की सोच और व्यक्तिकर तुप से मेरी सोच अब देखे हमने भारत रत्न दिया तो इसको दिया? प्रणमुकर जी, नर्से माराओ, चौदरी चौनान सिंग जी, करकुरी धाकोर और इस देश में किसे ने क्वेस्चन नहीं कि अक मधिजिया अप इनको क्यो पारत्रत देने हैं। सब को लगते हां यार यह यह डूठा, डिजवता है। किस दर्गे थे हमारे खिलाप डेल सारी बाते उनों बताईगी ऐसे लोग हैं। लेकिन निरने उसके अधार पड़ी होता है। आप पद्म पुरस्काद देके मुलायम सिंग जी, असम के तरून गोगई जी, पीये सांगमा जी, जमीर जी, एसम कर्ष्णा जी। आप देखे जी, सारे लोग हैं दूसरी पार जोगे हैं। हमनों उनको पद्म दिया। हम पद्म में उनको उपने अपने ख्यत्र में जी, वफने जोगदार है। तो मैंने पूरा पद्मपुरसकार तो मैं मनता हूँ कभी अगर आप स्टोरी चलाएं, मीडिया के लोग इंट्रेस्ट करें, भारत में पद्मपुरसकार को कैसे परिवर्तित किया गया, कैसे पद्मपुरसकार एक प्रकार के सच्चे अर्थ में सम्मान बना दिया, इतना क्यों दिया? नहीं, देने के बाद दियो, उनने ऐसा है, यह शर्ती थोड़ा होता है, मैं पद्मप देता हूँ, वेरे लिए चूप रहे ना, यह को एग्रिमेंट थोड़ा होता है, यह गिव एंटेक फॉर्मुला नहीं है जी. मोधी जी थोड़ी सी बात उत्तर प्रदेश की करते हैं, सबसे बड़ा प्रदेश है, 80 सीटे वहां से आ रही हैं, क्या इस बार आप लोग 2014 का रिकॉर्ड तोड़ पाएंगे, 70 सीट लाएं थी BJP, 73 इंडिये, इस बार अगर देखें तो अखिलेश और राहुल सांत में च इस उसमें आप इस चुनाव को कैसे देखते हैं? अचे यह पहले इखटे नियाएंगे भई, पहले भी इखटे आचुके हैं, बार बार इखटे आचुके हैं, लेकिन उत्तर प्रदेश की जन्ता को अपना भविष्य क्या है, उसकी समझ पूरी है, और इसलिए मैंने पार्लामेंट पर कहा था, कि आज उत्तर प्रदेश की और देश का हाल ऐसा है, कि बड़े-बड़े नेता, लोगसभा के मैदान से भाग रहे हैं, राजसभा के रास्ता खोज रहे हैं, और हुआ वैसा ही है, बड़े लोग ने चुनाव लड़ने के लिए तयार देगे जी, लेकिन हमें जिम्मेबारी के साथ काम चल रहे हैं, बचेगा ही नहीं? इसको या तो ठंडे बस्ते में डाल दिया गया, या ड्रॉप कर दिया गया, इस बारे में एक पहले बात है, एक भी केस ड्रॉप नहीं किया गया है, जो अदालत कहेंगी वही होगा, हम को देड़ने नेगे, इस वतंत्रा है, दूसरी बात है, पोलिटिकल लेडरिशिप के हुने किस केस कितने हैं भई, ओंली 3%, 97% अच्छे बूरोक्रेट जल में है, आखीर कें इस सहुंस्थायाख का जन्व क्यो हुँआ हैं, अगर इस सहुंस्ताओं का जन्व इसी काम के लिए जे ऐसे नही स्वानमे हैं, ओर अदालत इस नहीं बड़ी हैंगी जिए इसे बा TCP तो अजादर देखती होगे नहीं, और ब्रस्टाचार के मामले में हम कम से कम उसको लाइट नले जी, सच पुछ में देश में चर्चा होनी चाहिए, कि पहला इक जमाना ऐसा था था, को आरोप लगता था तो भी हल जाते था, आज गुना सिद्ध हो चुका है, सजा हो चुकी फिर भी आप भाद उचाहर कर कर फोटो निकल वा रहे हो, आप ब्रस्टाचार का महिमा मंदन कर रहे हो, इस देश में इह अलोचना का विशय होना शईश, ब्रस्टाचार को न्यू नॉर्मल के रूप में ट्रिट नहीं करना शईए, वरना इज देश का बहुत दुक्सान यह सवाल बीजेपी और अधर्स कमाना नहीं है देश के लिए ठीक नहीं है कि आप इसको नियु नॉर्मल बना दे और मैं देख रहा हूं देरे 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 असा बातान बनाया जा रहा है तो चलता रहता है यह यही तो देश गरीब आद मी मर रहा है जी हमने कैसे भी करके इ रिजॉल्व होना चाहिए यह कंट्री का वो नहीं हो रहा है जी और मैं तो मानता हूं को बही देखे है मैं मैं कुझो कोशिश कर रहा हूं एक है चलता का सिस्टेम को पॉलिसी डिवन बनाओ टक्लमजि आप नाव और पूल लाओ पर सैटे आज हमने पहले परदान मंत्री वत रहता है जाता है पुरे सॉपह से पहुंटते हैं ढेता है के टांस्पर्चों सिस्टिम को सुधार हुई हमने जैम पॉर्टल बनाया को करुप्षन को कम करनी दिशा में बहुत बड़ा कदम है जी दूसरा समाज को भी जगा है समाज को भी आदत तालों को भी प्रस्टाचा बुड़ा है किसी भी स्थर पर प्रस्टाचार से बुगर और देश में वो मात्रा बन रहा है पॉलिटिकल लोगों को डर नहीं है और मैं मानता उसमें कुछ मात्रा में ये जो सिर्फ हमारा विरोध है इतले उनका समर्दन कर देना ये शोभा नहीं देता है पर आपने पिछले कारिकाल में काफी बड़े काम किये आर्टिकल 370 को र इसको आप कैसे देखते हैं पहली बात है कि जिसको भारत का सभीदान समझा है इसको भारत के फैडल स्रुक्चर का पता है किसके पास कौन काम है वो सब पता है वो कभी ऐसी बात बोलेंगे नहीं क्योंकि ये उनके अधिकार खेतर का विशय ही नहीं है अगर मोदी भी भारत सर्कार करेंगी जो राजर सर्कार के विशय होता है वो राजर सर्कार करेंगी लेकिन जन्ता को मरत मनाने कि फैशन हो गई है य। इसलिए भूलते रहते हैं दूसरी बात है कि मैं चालेंज करता हूंक। पार्टी कल प्रेस कौन बढ़ करके बता दे, कि हम 370 बापीश लाएंगे, क्योंकि 370 बापीश लाएंगे, क्योंकि 370 हैंटने के बाद, ये लोग समीधान की इतनी बढ़ी बाते करते हैं, बाबसाब अमवेडकर के नाम पर हमको इतनी गालिया देते हैं, हिंदुस्तान में बाबसाब अमवेडकर का समीधान पुरे देश में लागू नहीं हुआ था, जम्मू कश्मीर में 70 साल तक भारत का समीधान नहीं लगा है, ये हमने आकर के भारत के समीधान, और वहां दलीतों को पहली बार आरक्षन मिल रहा है, वालमी की समाइज वहां रहता है, वहां प जाए मैदान में. मानने को तयारने के देश की जनता ने मोधी नाम के किसी व्यक्ति को प्रजान मिलती बनाए, तो ऐसे एक जमात है, जो देश के मैंडेट को सुकार करने को तयार नहीं जी, अब हाकिकत है भई, कि देश की जनता हमको समर्थन दे रही है, आपने हिसाब लगाया तक नहीं हो तो यह आपकी जलती थी, लोग, हमाई का लोगों के साथ सब पर कहा है, मैं माल्दा में था, मैंने जी, बहरान था, कितना बड़ा जबर्दस्त वाह माहूर था था जी, अब जनता जनादन का विस्वानत बन रहा है कि देश में एक स्थी मजबूत सरकार है, बंगाल में भ जनता के बाद तो मताधिकार है, उस इपना गुसा निकालेंगे, तो गुसा निकलना है बहुत स्वाभाविक है, आपने देखा हुआ को नोटों के डेर, क्या कभी आपके टीवी वालों ने इतने सारे नोटों के डेर कभी पकड़ गई देखा था है, पिछले पुछ सालो में आप लगा साल, 50 करोड के ठेर, 300 करोड के डेर, 500 करोड के डेर, 200 करोड के डेर, देश चौक गया है जी, आप कितना इसको दबाने कोशिश करो, लेकिन देश के दिल दिमाग में स्थीर हो चुका है, ये लूट लूटने वाले लोग हैं, तो इस बार जीत और बड़ी हो पर केंदर में हमारा समर्थन की अधार मुद्दों के आधार पर और ऐसे बहुत से दल जो मुद्दों के आधार हमें समर्थन देते रहे हैं, तो बीजरी का हमारा नातावुरा राज जेके अंदर हम बिलकुल उडिशा की पुरी अश्मिता करतम हो रही भाई उडिशा की अश्मिता संकट में है उडिया लेंग्वेज वो खत्रे में आ रही है और मैंनी मानता को उडिया के लोग अब यह लंबे अर्शे तक इसको सहन कर सके इतने सौंसादन है जी आज उडिशा देश का तो अब उडिशा की सामान ने मानवी के इंदे एस्पिरेशन साहिजी और मुझे लगता है कि हमें सेवा का मोका मिलना चाहिए हम उडिशा को कहां से कहां पोँचा कर देंगे उडिशा से बात बिहार की भी करते हैं बिहार में आपने फिर नितिश जी के संग वापस जो है आपका गड़बंधन उनके साथ है उस गड़बंधन के साथ लड़ रहे हैं कैसे देखते हैं पिछली बार उन-तालिस सीटे थी आपकी चालिस में क्या इसको रिपीट कर बिहार में ही था जो जन समर्थन में देख रहा हूं यह अन-प्रिसिडर इतनी गर्मी में कोई पैंडाल नहीं कुछ नहीं है और लाखों लोग जिस प्रकार से इस बात से जुड़े हुए है बैस साब देख रहा हुँचे की बिहार में पहले हम एकाथ सीट साथ हार जाते आते हैं शाइद इस बार एक भी नहीं हा रहेंगे चालिस में चालिस एक भी नहीं हा रहेंगे अभी हाल फिलाल में राहुल गांधी ने भी आप पर कुछ आपको कुछ ऐसे शब्द बोले हैं जो की परस्नल अटक के तौर पर उनको भी देखा जा सकता है ये ऐसा मोधी के साथ क्यों होता है मोधी के साथ क्यों हो रहा है इसका जवाब तो मेरे पास नहीं है लेकिन ये सवाल मोधी को क्या पुछ नहीं है ये सवाल इस देश में चर्चा का होना चाहिए कि सारवजन एक जीवन में है अखिर मोधी का गुना क्या है वो पीम बना वो ही गुना है ना मठलब आप जो भी गाली देते प्रदान मंत्र को देंगे अब प्रदान मंत्र को इस भारत के राष्पदी पर भी किस प्रकार का कटास किया गया था शरमा इस प्रकार जिवाशा का प्रोग किया था ये मैं हमेशा मानता हूं जी मद्दाता ही मेरा परिवार है देश ही मेरा परिवार है और मैं सकारत मगरा से जा रहा हूं लेकिन जो ऐसा कर रहा है उस पर तो किसे अलग कैसे हो गा पहरा कार्काल मिज़ा कैसा ड़या को बस सामान ये मानवी की जो जरुरूरत थी उनको मैंडर्स करना चाहता था मैंने उद देशा में काम किया और उस समय देश के इंदर एक निराश्या का वातामन था कि सरकार के प्रती नफरत कामाता मैं सरकार्यान ये निकमी मुझे विस्वात भरना था मैं उस प्रकाप किया बजबुति लाया जो दूसरा कारकार था तो मैंने कुछ परनाम दिखाए लोगों को विस्वात भर दिया हम आगे बढ़ सकते हम दुनिया के अंदर एक अब मुझे देश को तीसरी आर्थिक महाशक्ति बना रहा है लिकि ये जब मैं ग्यारा से पांच पर लाया उसी की कंटिनुटी है जी ये मैं पांच बड़ और भी निकमा और तीन वाला अच्छा ऐसा नहीं हो सकता तो पहले मनमौन सिंग की जमाई पर ग्यारा तक थे हम जोर लगा करके पांच पर ले आए अब जोर लगा करके तीन पर ले जाएंगे तो हम हर चीज में कंटिनुटी करना चाहते है अब जैसे बिजली हमने बिजली पहुंचाने का बड़ा भ्यान चला है बिजली पहुंचा दी हम मेरा लक्ष है पीम सिर्व की गर्व योजन और जीरो बिजली बिल और मैं हर घर पर सोलार सिस्टिम लगे और मैं सिरफ बिजली का बिल जीरो चाहता हूँ इसमें तीन चीज़े चाहता हूँ एक हर परिवार का बिजली का बिल जीरो हो दूसरा अतिरिक्त बिजली जो हो वो बेचे कमाई करें तीसरा जमाना इलेक्टिक वेहिकल का आएगा, मुझे आतमे निर्फर होना है एनर्जी के सेक्टर में, और इसलिए मैं चाहूंगा जो इसके पास भी स्कूटी हो, मोटर हो, जो भी हो, उसका चार्जिंग अपने घर में हो जाए, और सोलार से हो जाए, मतलब आज उसका जो जाए, और दो हजार का खर्चा आता है, वो भी जीरो हो जाए, ये त्रीवीद बेनिफिट नागरीक को और देश को परियावण का मेनिफिट, देश को आज पैट्रोलियम इंपॉर्ट करना का है, जो अर्बो अर्बो डॉलर जा रहे है बार, वो बंद हो जाएगा, तो आला योजना, अब जैसे स्टार्टर फब, मैनुफेक्ट्र बनाना है मुझे, इनोवेशन हब बनाना है, याने मैं एक बिलकुल नए अरिया पर देश को लिए जाना चाहता हूँ, और बड़े कॉंफिडेंस का और वीजन मेरा क्लियर है, मुझे कोई दुवीजानी मेरे बताया है, नेक्स हंडेटेज जो है, चार्ज उनके बाद हंडेटेज में मुझे क्या काम करना है, अभी से मेरा पास क्लियर है, पांच साल में क्या करना क्लियर है, 2047 में विक्सित भारत बने क्लियर है, इसलिए मैं कहता हूँ, 24 by 7, for 2047, ये मेरा मिजा जाए, इस पर आपने आपकी पूरी हिात्रा में बहुत सारी कठीनाय का सामना किया है, ऐसी हालत में भी आप तफ डिसिजिएन लेते हैं, इक कैसा कर पाते हैं? देखे, मैं तफ डिसिजिएन पर नहीं लेता हूँ, जब सही डिसिजिएन लेता हूँ, कोई तफ लगे, किसी को तफ लगे लेकिन फुर भी मैं सोचता हूँ कि सब कैसे होता है, जैसा आचरज आपको होता है, मुझे भी होता है, कि मुझे भी होता है, कि मुझे भी कैसे करता है, फिर मैं सोचता हूँ, नहीं नहीं, शायद परमात मैं नहीं, मुझे इस काम के लिए बेजा हुआ है, मुझसे जो वो इश्वरी शक्ति करवा रही है और उश्वरी शक्ति ही इश्वरी ये प्रेना से मैं करता रहता हूं ये कोई परमात्मा के देन है परमात्मा नहीं मुझसे कुछ काम ले नताय किया है किसी परपच के लिए परमात्मा ने मुझे बेजा है और इसलिए मैं ये जो बाकी त तूफान में शान्थ कैसे रहते हैं? मुझे उसे परे रहता हूँ. मुझे शायद परमात्मा ने यही रह दिखाई हैं, कि कि उन चीजों में मत उल्जियो, तुझे कोई बड़ा काम करना है, तुम अपने काम में लगे रहो. तो परमात्मा का निर्देश है, परमात्मा की इच्छा है, परमात्मा की यूजना है, और शायद यह उसी का मैं एक निमीत तो कुछ है। इसी सो जुड़ा सवाल था कि आपको हम लोग देखते हैं हमको आपका शेडियूल मिलता है, आप इतना ट्रेवल करने हैं दिन में पांच, चार, छे रहली वो भी कोई इस प्रदेश में तो कोई दूर दूसरे प्रदेश में तो इस सब में आप फिट कैसे रहते हैं, कौन सी ऐसी शक्ति है जो आपको यह दुड़ संकल्ब दे रही है आगे बढ़ने का। पहली बाप तो मैंने कहा न, कि यह मैं नहीं कर रहा हूँ जी, यह इश्वर ने ताय किया हुआ है, इस्वर ने मुझे शायद इसी काम के लिए भेजा है, क्योंकि मैं जिस परिवार में पारा हुआ हूँ जी, मेरी माने कुछ पड़ी लिखी नहीं थी, तो स्कूल नहीं देखा था, मेरा कोई political background नहीं है, और इतने हो बड़ा देश इतना काम इश्वर नहीं करेगा, तो कौन करेगा है, और मेरे लिए दो इश्वर हैं, एक जिसको हम देख नहीं पाते हैं, और दूसरे वो जो जनता जनादन है, जनता जनादन को भी इस्वर का ही रूप मानता हूँ, और दूसरा परमात्मा के प्रदि मेरी अपार्स रद्धा है, शायद परमात्मा ने मुझे इस काम के लिए भेजा है, जनता जनादन ने आश्रवाद भी है, शक्ती है, जहां तक मैं काम क्यों कर पाता हूँ, मैं मेरे लिए जीता नहीं हूँ, मैं मेरे लिए जन्म तो मेरे मन में हमेशा रहता है कि मुझे जितना समय मिला है इसका पल पल मैं देश के कामा हूँ जहां तक मैं दोडता दूरता है लोक तंत्र एक बहुत बड़ा उत्सव है फेस्टिवल है जिए इस जनता जनादन के दर्शन करने का अउसर है जिए नहीं हमें मुका लेड़ा चाईगे जितना जनता जनादन के दर्सन करना चाहिए लोग थन्त्र का एक उट्सव है जिसमे समवाद भुना चाहिए जितना ज्याधा तो मैं इसको एक बैसे हम घर में कोई बडी पूजा करते हैं नहीं कैसे इंवन होते है मेरे लिए पूजा क अटम्हें खब जाता हूं और ख़कता नहीं हूं भगवान को देखे आता हूं मोदी जी बहुत बहुत धन्यवाद आपका आपने अपने समय इतना समय निकाला आपके नारे की तरह इस बार हमारा भी एक नारा है अगली बार अगली बार सिर्फ न्यूज 18 पर 8 पार बहुत बहुत धन्यवाद आपने मनों को समय दिया चलिए बहुत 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 धन्यवाद सग्णानमादे नमस्कार सग्णानमादे नमस्कार